नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। गुरु पूर्णिमा जो कि 24 जुलाई 2021 को है, आज हम गुरु पूर्णिमा के बारे में बात करेंगे। जैसे इसे व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। गुरु पूर्णिमा जो है वो गुरु के निमित्त है। व्यास जी का इस दिन जन्म हुआ था, इसलिए इसको गुरु पूर्णिमा भी कहा जाता है। तो गुरु पूर्णिमा का महत्व इतना है कि आप अपने जो भी गुरु हैं उनका उस दिन मान सम्मान करें, आदर करें। एक तो सबसे पहले बड़ी बात यही है, गुरु पूर्णिमा का विशेष महत्व इसी बात को लेकर है। मान लीजिए आपके कोई गुरु नहीं है तो आपके घर में जो भी बड़े हैं, आपसे कोई भी बड़े हैं, चाहे माँ बाप, भाई बहन, दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई, कोई भी हों, उन सब के आप मान सम्मान करिए। हो सके तो उस दिन उनको उनके पसंद का कुछ भी कुछ भेंट करें, उपहार दें उनको, या उनको पाँव छू कर ही प्रसन्न करें, उनके उस दिन पाँव ज़रूर छुएं। तो गुरु पूर्णिमा का इतना महत्व है। गुरु ही अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाता है। गुरु के ज्ञान के बिना कुछ भी नहीं है। कबीर जी ने कहा है कि गुरु बिना गुरु बिना ज्ञान कुछ भी नहीं। तो इसलिए गुरु ज्ञान के लिए आप गुरु पूर्णिमा के दिन जो जिस विशेष बात के लिए मैं ये उपाय लेके आई हूँ, ये तो गुरु का महत्व थोड़ा सा मैंने शुरू में बताया है गुरु पूर्णिमा का। तो गुरु पूर्णिमा के दिन वैसे तो हर पूर्णिमा आती है <clears throat> देखिए, लेकिन गुरु पूर्णिमा का और कुछ पूर्णिमा ऐसी हैं जिनका बहुत अपने आप में विशेष महत्व है, उनमें गुरु पूर्णिमा भी उतनी भी महत्वपूर्ण है। आप विवाह शादी के लिए लड़के लड़कियां कितनी देरी होती है, माता पिता कितने चिंतित रहते हैं, उस बात को लेकर मैं आज जो गुरु पूर्णिमा का एक बहुत ही एक आसान सा <clears throat> पाँच रुपये का एक उपाय बताने वाली हूँ, जो कि बहुत ही आसान है। सबसे पहले तो यही याद दिलवाऊंगी जो हर पूर्णिमा को या अमावस्या को या एकादशी को हम जो याद करते हैं कि पीपल का पूजन कभी भी ना छोड़ें, क्योंकि पीपल में सभी देवताओं का वास है। पीपल में गुरु पूर्णिमा के दिन सुबह दूध और चीनी मिला हुआ जल अवश्य अर्पित करें। <clears throat> दूध और चीनी का जल जरूर अर्पित करें, वहाँ शुद्ध घी का दीपक जला के आएँ। ये तो आप पहला उपाय सुबह नहा धो के एक बार ज़रूर कर ही लें। उसके बाद आती है शाम की बारी। तो शाम को आप जब दीपक करते हैं भगवान के आगे, तो उस वक्त आपको ये उपाय करना है जो मैं छोटा सा बता रही हूँ। और ये भी बता रही हूँ आपको कि अगर आप सच्ची श्रद्धा और भावना से ये इतना सस्ता सा उपाय, बहुत सस्ता है, इसको हर पूर्णिमा को करते हैं तो संभव है कि आपके एक या दो पूर्णिमा या तीन पूर्णिमा आएंगी, पांच पूर्णिमा से ऊपर पूर्णिमा नहीं आएगी इस उपाय से। और आपके विवाह का जो भी देरी हो रही है, जो भी बंधन बना हुआ है, जो भी ग्रह कष्ट दे रहे हैं, ग्रह बंधन बने हुए हैं, वो सब ठीक हो जाएंगे गुरु पूर्णिमा के दिन। उपाय जो है ये भोलेनाथ का उपाय है। गुरु पूर्णिमा के दिन शाम के समय अगर आप दोबारा से नहा धो सकें तो बहुत अच्छी बात है। व्रत आप रखें ना रखें आपकी इच्छा है, लेकिन इस उपाय को बेटे बेटियां अविवाहित जो विवाह के योग्य हैं वो इसको ज़रूर कर लें। और इसको महीने में एक बार करना है, रोज़ आपको करना है नहीं, पूर्णिमा को करें। अच्छा, आप ये कहेंगे कि क्या इसका संकल्प लेकर मम्मी पापा कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। मैं तो ये भी कहूँगी कि अगर कोई बहनें भाइयों के लिए करना चाहती हैं तो वो भी करें, अगर कोई भाई बहनों के लिए करना चाहते हैं तो वो भी करें, और मम्मी पापा भी करें। लड़के लड़कियां खुद भी कर सकते हैं। किसी का कोई महिलाओं का पीरियड टाइम चल रहा हो, ना कर पाएँ तो कोई दूसरा भी इस उपाय को कर सकता है। बहुत आसान उपाय है और इस उपाय को करना भी बहुत थोड़ी सी देर में हो जाएगा। कोई आपको टेंशन नहीं करना है, कोई खर्चा ज़्यादा कुछ भी नहीं है। लेकिन लगभग लगातार पाँच पूर्णिमा तक इसको करके देखें। मैं समझती हूँ, जहाँ तक मेरा पक्का विश्वास है ईश्वर में, जहाँ तक कि आपको दो या तीन पूर्णिमा ही इस उपाय को करना पड़ेगा। उसके बाद से आपकी जितनी टेंशन है विवाह को लेकर, जितनी परेशानियाँ हैं, देरी हो रही है, वो सब खत्म हो जाएंगी। करना क्या है, <clears throat> शाम को आप पूजा के समय पूजा घर में जब बैठते हैं पूजा करने के लिए, तो उस वक्त आप भोलेनाथ माँ पार्वती के सामने तस्वीर रखिए। अगर पूर्णिमा के दिन आपने खीर बनाई है, साबूदाने की, चावल की, जो भी बनाई है, वो भी आप लेके बैठें। और आपके पास होने चाहिए चार लौंग और एक छोटा सा लाल कपड़ा। अगर छोटा सा लाल कपड़ा आपको ना मिले, बिल्कुल छोटा सा, तो आप लाल कागज़ भी ले सकते हैं उसकी जगह। तो आप पूजा करने बैठे भगवान की, सबसे पहले तो भगवान को, भोलेनाथ को आप खीर अर्पित करें। साबूदाने की खीर हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं तो चावल की खीर बनी हो तो खीर अर्पित करें। और ये भी ना हो तो कोई सफ़ेद मिठाई अर्पित करते हैं। पताशा होता है, मिश्री होती है, ये सफ़ेद होते हैं, ये आप अर्पित कर सकते हैं। और रात्रि में चंद्रदेव को जल में थोड़ा सा एक चम्मच दूध डाल के अर्घ्य दें। थोड़ा सा मीठा चीनी भी चार दाने डाल लें उसमें, या मिश्री का एक दाना डाल लें, वो अर्घ्य भी ज़रूर दें चंद्रदेव को, ये भी ज़रूर देना चाहिए आपको। और अब आपको करना क्या है कि आपके पास आप जब पूजा करने बैठेंगे, शुद्ध घी का एक दीपक जलाइए अपने पास, खीर अर्पित कर दें। जैसे ही भोलेनाथ माँ पार्वती के आगे तस्वीर हो तो तस्वीर, शिवलिंग हो तो शिवलिंग, माँ पार्वती की आप इमेजिन कर सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं, अथवा पास में फ़ोटो रख सकते हैं। वैसे भोलेनाथ का जो शिवलिंग होता है उसमें पार्वती देवी जो उनके चारों तरफ जलहरी होती है वो होती ही हैं, पार्वती माँ साथ ही होती हैं। तो आपको करना क्या है कि आप जब बैठे पूजा करने के लिए तो खीर अर्पित करें सबसे पहले भोलेनाथ माँ पार्वती को, और खीर अर्पित करने के बाद आप शुद्ध घी का एक दीपक जलाएं। शुद्ध घी का दीपक जलाने के बाद आपको दो लौंग हाथ में लेकर अपनी मन्नत मानते हुए कि हमारी फला मनोकामना पूर्ण हो जाए, ऐसा ऐसा आप मन में संकल्प लेंगे, लेकर वो दो लौंग जो दीपक आपका जल रहा है घी वाला भोलेनाथ माँ पार्वती के आगे, उसमें आप डाल दें वो दोनों लौंग। और दो लौंग जो आपके पास रह गए, अब उन दो लौंग को, चार लौंग आपने लिए हैं, दो लौंग आपके पास बच गए हैं, उनको दोनों को हाथ में लेके माँ भोलेनाथ पार्वती का ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय आपका जितना मन करे, ग्यारह बार, इक्कीस बार, एक सौ आठ बार, जितनी बार आपका मन करे मन ही मन इसको दोहरा लें और जप कर लें इसका। जप करने के बाद भोलेनाथ के मंत्र का आप उन दो लौंग को लेकर लाल कपड़े में या लाल कागज़ हो आपके पास उसमें लपेट लें। लपेट कर <clears throat> भोलेनाथ माँ पार्वती की जो तस्वीर है उसके आगे वहाँ पर पूजा घर में रख दें। और अगर छोटा सा कपड़ा हो आपके पास, जैसे छोटा सा रुमाल हो, तो उसमें बांध के भी रख सकते हैं आप। आ, मतलब किसी अपवित्र जगह पर नहीं रखना उसे, आपको पूजा घर से ज़्यादा पवित्र कोई जगह होती नहीं है, तो उस पवित्र जगह पर आपको रख देना है। अच्छा, आप कहेंगे कि हर पूर्णिमा को फिर हम इन लौंग का क्या करेंगे, है ना? तो आप ये जो दो लौंग आपने कपड़े में बांध के रखे हुए हैं, इनको साइड में कर लें, वहाँ से हटा लें हर पूर्णिमा को, और आगे आप और नए लौंग रख लें। और ये जो सारे लौंग है इनको आप जब जैसे ही कोई दो चार पाँच पूर्णिमा पूरी कर लें तो प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ये उपाय था छोटा सा, आप ज़रूर करिए इस पूर्णिमा से शुरू। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.